नमस्कार मैं डॉक्टर विपिन बनसल वास्तु कंसल्टेंट बनसल वास्तु परिवार की होर से आप सभी को धनतेरस और दिपावली की हारदिक शुब काम नहीं आपकी अपनी दुकान है आप दुकंदार भाई ये आपकी अपना शोरूम है और East Facing आपकी दुकान या शोरूम है तो आज मैं आपको East Facing दुकान के बारे में East Facing शोरूम के बारे में बताना चाहूंगा क्योंकि दिपावली का समय चल रहा है और हर वेक्ति अपनी दुकान के अंदर भरपूर माल भरता है और हर वक्ति उम्मिद करता है कि हमारा ये सिजन, ये समय बहुत अच्छा जाए तो इसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपकी दुकान इस्ट फेसिंग है तो आप अपनी दुकान को बाहर से डेकोरेट करें वैसे तो हर वेक्ति अपनी दुकान को अपनी शुरूम को दिपावली के समय डेकोरेट करता है आपकी दुकान आपका शुरूम इस्ट फेसिंग है तो आपने फ्रंट के भाग में ग्रीन कलर से डेकोरेट करना है green color की आप इश्ट के बाग में लड़ियां लगा सकते हैं जो आपका अपना shutter लगा हुआ shutter के बाद आपका glass door लगा हुआ है fix glass है तो उसमें जो fix glass है वहाँ पर आपने green color की लड़ियां लगानी है ऐसा करने से आपके इहाँ sale प्लस हो जाएगी इसी के साथ आपने एक काम और करना है जैसे आपकी इस्ट फिसिंग शॉप है शोरूम है तो जब आप अंदर से बाहर की ओर देखते हैं तो जो आपका अपना राइट हैंड बनता है यानि साउथ इस्ट कॉर्नर वहाँ पर आपने एक रेड कलर की लाइट जरूर लगानी है लड़ी जरूर लगानी है ऐसा करने से आपके इहां सेल भी अच्छी होगी और आपको प्रॉफिक भी जरूर मिलेगा आपके अपनी जोईलरी की शोप है या जोईलरी का शोरूम है या आपका गार्मेंट्स का शोरूम है या आप अपने शोरूम में किसी भी प्रकार का का करते हैं और वहाँ पर आप अपने फ्रंट के भाग को चुनियों से डेकोरेट करते हैं चुनिया रेड कलर की पिंग कलर की परपल कलर की वाइट कलर की ब्ल्यू कलर की इस तरह की चुनिया लगा कर मैचिंग करके आप अपने फ्रंट को डेकोरेट करते हैं तो मैं आपको कहा करेंगे तो आपकी सेल अच्छी होगी आप अपनी सेल बढ़ाना चाहते हैं तो यह चोटे-चोटोपाई अपने यहां पर कर सकते हैं मेरा अपना 23 सालों का अनुभव रहा है जहां मैंने दुकानों पर श्योरूम पर इस तरह के चोटे-चोटोपाई कराएं वहां पर सेल ब जानकर यह अच्छी लगी तो मेरी इस वीडियो को आप लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को आप अपने फैमिली और फ्रेंग्स में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें इसी तरह अगले प्रगाम में फिर एक नहीं विशे पर चरचा करेंगे तब तक के लिए नमस्कार कर दो कर दो